ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली। तेईस नौ दो हजार चौबीस। मीठे बच्चे, अंदर में दिन रात बाबा बाबा चलता रहे तो अपार खुशी रहेगी। बुद्धि में रहेगा बाबा हमें कुबेर का खजाना देने आए हैं। प्रश्न, बाबा किन बच्चों को ईमानदार फूल कहते हैं, उनकी निशानी सुनाओ। उत्तर, ऑनेस्ट फूल वह है जो कभी भी माया के वश नहीं होते हैं, माया की खिटपिट में नहीं आते। ऐसे ऑनेस्ट फूल लास्ट में आते भी फास्ट जाने का पुरुषार्थ करते हैं। वह पुरानों से भी आगे जाने का लक्ष्य रखते हैं, अपने अवगुणों को निकालने के पुरुषार्थ में रहते हैं, दूसरों के अवगुणों को नहीं देखते। ओम शांति। शिव भगवान वाच, वह हुआ रूहानी बाप, क्योंकि शिव तो सुप्रीम रूह है ना, आत्मा है ना। बाप तो रोज रोज नई नई बातें समझाते रहते हैं। गीता सुनाने वाले सन्यासी याद बहुत हैं, वह बाप को याद ना कर सके। बाबा अक्षर कभी उनके मुख से निकल ना सके। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, वह ब्रह्म को ही याद करते हैं, मुख से कभी शिव बाबा नहीं कहेंगे, भल तुम जांच करो। दूसरी पॉइंट, परमपिता परमात्मा वह है सुप्रीम परम है, क्योंकि परम धाम में रहने वाला है। तुम भी सब परम धाम में रहने वाले हो, परम धाम में रहते हो, परंतु उनको परम आत्मा कहते हैं। वह कभी पुनर्जन्म में नहीं आते। तीसरी पॉइंट, मनुष्य बहुत भूले हुए हैं, नहीं जानते, तब तो कहते हैं मुझे कोटों में कोई जानते हैं। श्री कृष्ण को तो कोई भी जान ले। चौथी पॉइंट, क्या सन्यासी शिव बाबा को याद कर सकते हैं? वह कह भी नहीं सकते कि निराकार गॉड को याद करो, कब सुना है। बहुत पढ़े लिखे मनुष्य भी समझते नहीं हैं। पांचवी पॉइंट, हमने यह राज्य कैसे पाया? इनमें ज्ञान होता ही नहीं। पद पा लिया फिर ज्ञान की दरकार नहीं। ज्ञान चाहिए ही सदगति के लिए, यह तो सदगति को पाए हुए हैं। छठवीं पॉइंट, बहुतों में कुछ ना कुछ खामियां जरूर हैं, संपूर्ण तो कोई को कह नहीं सकते। सोलह कला संपूर्ण बनने के लिए बहुत मेहनत चाहिए, अभी कोई संपूर्ण बन ना सके। सातवीं पॉइंट, भगवान वाच है कि देह सहित देह के सब धर्म छोड़ माकिम याद करो। क्या यह श्री कृष्ण कहते हैं माकिम याद करो। आठवीं पॉइंट, शिव बाबा का और ब्रह्मा बाबा का रथ एक ही है तो जरूर शिव बाबा भी खेल तो सकते होंगे ना, बाप को याद कर सकते होंगे। दोनों इसमें हैं, एक तो बाप और दादा। नौवीं पॉइंट, यह अनादि ड्रामा बना हुआ है। कितनी करोड़ों जीव आत्माएं हैं, इतने सब कहाँ रहते हैं? निराकारी दुनिया में। बाकी यह सितारे तो आत्मा नहीं। दसवीं पॉइंट, अभी बाप ने तुम्हें ज्ञान की चाबी दी है जिससे बुद्धि का ताला खुल गया है। पहले ताला एकदम बंद था, कुछ भी समझते नहीं थे। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार। पहली पॉइंट, किसी से भी ईर्ष्या आदि नहीं करनी है। खामियां निकाल संपूर्ण बनने का पुरुषार्थ करना है। पढ़ाई से ऊंच पद पाना है। दूसरी पॉइंट, शरीर सहित सबको संन्यास करना है। किसी भी प्रकार की हिंसा नहीं करनी है। अहंकार नहीं रखना है। वरदान आज बाबा ने दिया, अविनाशी और बेहद के अधिकार की खुशी व नशे द्वारा सदा निश्चित भव। स्पष्टीकरण, दुनिया में बहुत मेहनत करके अधिकार लेते हैं, आपको बिना मेहनत के अधिकार मिल गया। बच्चा बनना अर्थात अधिकार लेना। वह मैं श्रेष्ठ अधिकारी आत्मा, इस बेहद के अधिकार के नशे और खुशी में रहो तो सदा निश्चिंत रहेंगे। यह अविनाशी अधिकार निश्चित ही है। जहाँ निश्चित होता है वहाँ निश्चिंत होते हैं। अपनी सर्व जिम्मेवारियाँ बाप हवाले कर दो तो सब चिंताओं से मुक्त हो जाएंगे। स्लोगन आज बाबा ने दिया, जो उदार चित्त विशाल दिल वाले हैं वही एकता की नींव है। ओम शांति।